डियर चिल्ड्रेन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, हमारा देश ऋषियों का देश है और हम सब ऋषियों के संतान हैं। उसी प्रकार का एक कहानी दिया हुआ है ऋषि से संबंधित, जहाँ पे बच्चे ऋषियों के आश्रम में पढ़ाई करने के लिए जाते थे। तो आइए हम लोग देखते हैं ये चैप्टर में कौन सा कहानी दिया हुआ है। यह चैप्टर 7, यह Class 3 का हिंदी बुक का दिया हुआ है। चैप्टर का नाम है बालक आरुणि। ये बहुत ही प्रचलित नाम है। आरुणि के बारे में आप लोग सुने होंगे, अगर नहीं सुने हैं तो आप इस चैप्टर को पढ़ने के बाद जरूर जान जाएंगे कि आरुणि का नाम इतना प्रचलित क्यों है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। प्राचीन भारत में बालकों को शिक्षा देने के लिए अनेक गुरुकुल और आश्रम थे। ये गुरुकुल और आश्रम नगरों से दूर होते थे, गांवों के पास के वनों में ये बने होते थे। ये आश्रम नगरों ग्रामों से दूर वन के एकांत में शिक्षा देने में सफल होते थे। खेतों में खेती होती थी, खेत की उपज से आश्रम का प्रबंध हो जाता था। उपवन के पेड़ पौधे फूल अध्ययन, मनन और अभ्यास में सहायक थे। वातावरण भी शुद्ध एवं स्वास्थ्यप्रद होता था। आज का शहरी हवा पानी बालकों की शिक्षा के लिए अच्छा साबित नहीं हो रहा है। आज भी रविंद्रनाथ ठाकुर का शांति निकेतन तथा स्वामी श्रद्धानंद का गुरुकुल कांगड़ी प्राचीन गुरुकुल के आधुनिक रूप हैं। प्राचीन काल में, मतलब पुराने समय में, भारत में पढ़ाई के लिए आश्रम हुआ करते थे, गुरुकुल हुआ करते थे और वो शहरों के आसपास नहीं होते थे, जंगलों में हुआ करते थे, गांवों के आसपास। तो वहाँ पे खेती भी चल होती थी, तो बच्चे लोग और गुरु मिलके ही खेती किया करते थे और उसी की उपज से वहाँ गुरुजी, गुरुजी हो गए और जितने भी स्टूडेंट होते थे उस उन सभी का भोजन उसी से चलता था। आज भी रविंद्रनाथ ठाकुर का, रविंद्रनाथ टैगोर और ठाकुर वही हैं, तो उनका शांति निकेतन बना हुआ है और श्रद्धानंद, स्वामी श्रद्धानंद का गुरुकुल बना हुआ है, जो कि आज भी वहाँ पे उसी तरह की पढ़ाई होता है। प्राचीन काल में ऐसा ही एक आश्रम था, हरे भरे खेतों के बीच में बना हुआ था। आचार्य इस आश्रम में अपने शिष्यों को पढ़ाते थे। शिष्य ही खेतों में खेती कर श्रम एवं कृषि का अभ्यास करते थे। प्राचीन काल, पुराने समय में एक आश्रम था, उसी आश्रम के बारे में बतलाया जा रहा है कि वह खेतों के बीच में था। गुरुजी वहाँ अपने शिष्यों को पढ़ाते थे और शिष्य ही खेतों में काम करते थे। पहले जो पढ़ाई होता था उसमें श्रम का भी बहुत महत्व था, सिर्फ पढ़ना ही नहीं है, काम करने के लिए भी सिखाया जाता था। आप अगर पढ़ेंगे, जब बड़े हो जाएंगे तब आप देखेंगे कि जब गुरुकुल के बारे में पढ़ेंगे, प्राचीन विद्यालय के बारे में, आश्रम के बारे में, तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ते थे वे आश्रम के लिए लकड़ियाँ लाते थे और भोजन की व्यवस्था करते थे, मतलब सारा काम वे खुद ही करते थे।
उसी खेती से आश्रम चलता था। वो जो काम करते थे आश्रम में जो भी भोजन व्यवस्था होता था तो स्टूडेंट लोग ही क्या करते थे, तो उसके लिए गुरुजी बताया करते थे। तो गुरुजी के शिष्य बड़े आज्ञाकारी थे, बड़े अनुशासित थे। आश्रम का अर्थ ही है जहाँ श्रम किया जाए। अब इसको आप लोग अपने ध्यान में डाल लीजिए कि आश्रम का अर्थ है कि जहाँ श्रम किया जाए, मतलब मेहनत किया जाए, उसी को आश्रम बोला जाता है। श्रम के बिना कुछ भी नहीं मिल सकता। हमें अगर पढ़ाई करना हो या जीवन में कुछ भी प्राप्त करना हो तो उसके लिए हमें श्रम करना पड़ता है, उसके लिए हमें मेहनत करना पड़ता है। बिना मेहनत के कुछ भी प्राप्त नहीं हो सकता। आगे देखते हैं। आरुणि इसी आश्रम का विद्यार्थी था, बड़ा तेजस्वी और मनस्वी था। वर्षा काल में एक दिन वर्षा हो रही थी, धान की रोपनी हो चुकी थी, इसलिए गुरुजी ने कहा, आरुणि धान के खेत की देखभाल करो, खेत में वर्षा से तरी आ जाए पर वर्षा के वेग से बह ना जाए। उस समय एक बच्चा गुरुजी के आश्रम में रहता था जिसका नाम था आरुणि। क्योंकि इस चैप्टर का नाम आरुणि पे ही है तो इसलिए आरुणि के बारे में बता रहा है कि उस विद्यार्थी का नाम आरुणि था। वो बहुत ही तेजस्वी था, मनस्वी था, बहुत ही तेज था, मन का बहुत अच्छा था। तो बरसात का समय था, बारिश हो रहा था, धान रोपा जा चुका था। तो गुरुजी ने उनको बतलाया कि खेत की देखभाल करना है, उसमें पानी रहे ये ठीक है, लेकिन इतनी पानी ना रहे कि जो धान का पौधा है वह बह जाए। आरुणि आज्ञा को सर आंखों पर लेकर खेत की ओर चल पड़ा। उसने धान के खेत पर जाकर देखा कि एक जगह खेत की मेड़ टूट गई थी। इस टूटन से खेत का पानी तेजी से बाहर निकल रहा है, इसे तो बचाना है, नहीं तो सारा परिश्रम मिट्टी में मिल जाएगा। आरुणि गुरु की आज्ञा को पाकर वह चल दिया खेत की ओर, और जब वहाँ पहुँचता है तो देखता है खेत में जो पानी है वो पानी तो खेत में है लेकिन मेड़ टूटा हुआ है। तो मेड़ टूट टूटा हुआ है तो उससे सारा पानी निकलते जा रहा है, और इसे बचाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि धान के खेत में पानी की काफ़ी आवश्यकता पड़ता है। अगर वह पानी को नहीं बचाता है तो सारा परिश्रम मेहनत सब बेकार चला जाएगा। यह सोचकर आरुणि ने कुदाल से टूटी हुई मेड़ पर मिट्टी डाली। दो चार क्षणों के बाद मेड़ की मिट्टी बह गई। वह मिट्टी डालते जा रहा था और थोड़ा देर रुकने के बाद फिर वह पानी से बह जाता था। उसने फिर मिट्टी डाली, वह मिट्टी भी बह गई। वह बार बार मिट्टी डालता किंतु मिट्टी टिकती नहीं थी, पानी बह रहा था, सारा गुड़ गोबर होने जा रहा था। वह सोचने लगा, सोचकर तय किया कि वह स्वयं मेड़ बनकर पानी को रोकने के, पानी को बहने से रोकेगा। यह एक प्रकार से भीष्म प्रतिज्ञा थी। जब वह बार बार प्रयास कर रहा था और मिट्टी डाल रहा था और फिर थोड़ी देर में मिट्टी बहकर बाहर निकल जाती थी और पानी निकलने लगती थी। जब कई बार वह इसको किया और जब सब सफल नहीं हुआ तो वह देखा कि सारा कुछ बर्बाद हो जाएगा, इसीलिए वह मेड़ की जगह पे खुद ही सो गया ताकि पानी रोका जा सके।
आप देख रहे हैं इस पिक्चर में मेड़ की जगह पे आरुणि सो जाता है और पानी को किसी तरह से रोकने का पूर्ण प्रयास करता है। आरुणि टूटी हुई मेड़ के पास मिट्टी कीच में लेट गया और कीचड़ में वह लेट जाता है क्योंकि वह ऐसा फैसला कर चुका था। पानी का बहना रुक गया। अब वह जब वहाँ लेट जाता है तो पानी रुक जाता है। शरीर को कष्ट हो रहा था पर उसका हृदय मोर सा प्रसन्न हो नाच रहा था। हालांकि उसके शरीर में दिक्कत हो रहा था लेकिन फिर भी वह खुश था। उसने बहते पानी को रोक दिया था। धान का खेत बच रहा था। गुरुजी की आज्ञा का पूरा पालन हो रहा था। समय बीत रहा था। कभी धूप, कभी बदली और वर्षा की स्थिति आ रही थी। वह मन मार लेटा हुआ था। वह कर्तव्य के लिए भूख प्यास को भूल गया था। तो वह जब लेट गया उसको, वह तो प्रसन्न था, तो कभी धूप हो रहा था, कभी छाँव हो रहा था, कभी बादल आ, आ रहे थे, कभी पानी बरसने की स्थिति बन रहा था, लेकिन फिर भी वह वहाँ से उठा नहीं और क्योंकि वह कर्तव्य को निभा रहा था इसीलिए वह उस समय भूख प्यास भूल गया था। आश्रम की खेती, अपने श्रम से अन्न उपजाना, श्रम से उपजाए अन्न का भोजन और इन सब के लिए गुरु जी का निर्देश, यही तो शिष्य का जीवन है, विद्यार्थी का जीवन है। वह लेटे लेटे सोच रहा था कि विद्यार्थी जीवन में अन्न उपजाना है, पढ़ाई करना है और जो हम अन्न उपजा रहे हैं उससे गुरु जी का और सारे विद्यार्थियों का भरण पोषण होता है और यही करना एक शिष्य का कर्म है, यही शिष्य का जीवन है। तो यहाँ पे विद्यार्थी जीवन के बारे में पूरी तरह से आरुणि बतला रहा है और इस चैप्टर में भी वही दिया गया है। और इसका आगे देखते हैं। संध्या होने लगी, पश्चिम में लाली झलकने लगी, धीरे धीरे अंधेरा छाने लगा, पर आरुणि अपने स्थान पर डटा रहा। उधर गुरुजी को चिंता हुई, दूसरे शिष्यों से पूछताछ की, सबने बताया कि आरुणि तो खेत की ओर गया है, लौटता हुआ दिखा नहीं, दिखाई नहीं पड़ रहा। अब सुबह जो आरुणि खेत की देखभाल के लिए गया है और संध्या अभी होने लगा है, फिर भी आरुणि अभी तक वापस नहीं आया है। तो गुरुजी को चिंता स्वाभाविक थी, उसे चिंता हुई। उन्होंने दूसरे छात्रों से पूछा कि आरुणि को उन लोगों ने देखा है, तो उन लोगों ने बतलाया कि उनको तो सुबह खेत जाते हुए देखा गया, लेकिन अभी तक उसे लौटते हुए नहीं देखे हम लोग। गुरुजी की चिंता बढ़ गई और वो खेत की ओर चल पड़े। गुरुजी की चिंता बढ़ गई, वे खेत की ओर चल पड़े। कुछ शिष्य भी साथ हो, कुछ शिष्य भी साथ हो गए और गुरुजी कुछ बच्चों को लेकर खेत की ओर चल पड़े। वे धान के खेत के पास पहुंचे, आरुणि दिखाई नहीं पड़ा। वो खेत के पास पहुंचे लेकिन आरुणि वहां पे दिखाई नहीं पड़ रहा था। सबकी आंखें चारों ओर दौड़ रही थी, सभी लोग उनको ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। आसमान में तो पंछी अपने घोंसलों की ओर लौट रहे थे। सूर्य अस्ताचल पर पहुंच चुके थे। सभी पशु पंछी अपने घर की ओर लौट रहे थे। सूर्य भी डूबने ही वाला था। गुरुजी ने आरुणि को पुकारा। आरुणि ने लेटे लेटे उत्तर दिया, मैं खेत की मेड़ के पास लेटा हुआ हूँ। जब कोई उपाय नहीं सूझा तो गुरुजी ने आवाज़ देना शुरू किया कि आरुणि तुम कहाँ हो?
तो आरुणि लेटे लेटे जवाब दे रहा है कि मैं खेत के मेड़ के पास हूँ। तो सभी वहाँ पहुँचे। गुरुजी ने देखा कि आरुणि ने कीच में लेटकर खेत के पानी को रोक रखा है। अब वह कीचड़ में लेटकर खेत के पानी को रोका हुआ है। गुरुजी का हृदय भर आया। गुरुजी को लगा कि ऐसा बच्चा, ऐसा सोच वाला बच्चा हो सकता है, ये सोच से परे है। अन्य शिष्यों की आंखें खुली रह गई। बाकी जो बच्चे थे वे आश्चर्यचकित थे कि आरुणि ऐसा कर सकता है। गुरु जी का भाव विभोर हृदय बोल उठे, बोल उठा, आरुणि उठो, तुम अपने परिश्रम, सादा जीवन और उच्च विचार से महान बनोगे। और गुरु जी उनको आशीर्वाद देते हैं कि जो तुमने कार्य यह किया है इसके वजह से तुम्हें महानता प्राप्त होगी, तुम महान बनोगे, तुम्हें हमेशा के लिए याद किया जाएगा। और इसी तरह से आरुणि का नाम अमर हो जाता है और हम लोग आज भी इनको इस बुक के चैप्टर के रूप में पढ़ाई कर रहे हैं। और हमें आरुणि से शिक्षा लेने की आवश्यकता है आज के बच्चों को कि गुरु के लिए वे क्या कर सकते हैं। गुरु जी की आज्ञा से आरुणि अपनी जगह से उठा। गुरु ने आशीष दी, साथ ही विद्यार्थियों ने मंगल कामना की और तब सबने मिलकर मिट्टी से मेड़ की मरम्मत कर दी। गुरु की आज्ञा पाकर आरुणि वहाँ से उठ जाता है और उस खेत की मेड़ को जो टूट रहा था बार बार उसको सब मिलकर उसकी मरम्मत कर देते हैं। आरुणि अपने अथक परिश्रम, सात्विक जीवन तथा उच्च विचार से यशस्वी बन गया। तो ये आरुणि इस प्रकार से उनकी सोच जैसी थी वैसा वो करता गया और उस तरह से वह एक महान व्यक्ति बना और हम लोग उसको हमेशा के लिए याद करते हैं। तो उनके जीवन से हम लोग सीख सकते हैं कि अपने गुरु के लिए हमें किस प्रकार से कार्य करना चाहिए। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन है। यहाँ हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है और क्वेश्चन नंबर टू में मोटे अक्षरों का लिंग निर्णय करें। यहाँ पे इसको बतला बतलाना है कि यह स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। जैसे खेती होती थी तो होती थी, इसका मतलब है कि ये स्त्रीलिंग है। इस तरह से सबका आंसर देना है। और थ्री में वचन, एक वचन, बहुवचन बतलाया गया है, यह ग्रामर से बतलाया गया है, हिंदी व्याकरण से। तो इसके आगे देखते हैं। चार नंबर में मुहावरे दिया गया है, इसको पढ़ लेना है, आप लोगों को याद कर लेना है। और क्वेश्चन नंबर फाइव में इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसके जो मुख्य क्वेश्चन है उसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर सेवन का क्वेश्चन आंसर। निम्न वाक्यों में मोटे अक्षरों का लिंग निर्णय करें। वाक्य में जो मोटे अक्षरों में जो शब्द दिया हुआ है उसका स्त्रीलिंग पुल्लिंग बतलाना है, जो कि यहाँ पे मैंने उसका डायरेक्ट आंसर दे दिया है, आप इसको देखकर बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन आंसर है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। प्राचीन भारत में विद्यालय क्या कहलाते थे? प्राचीन भारत में विद्यालय गुरुकुल कहलाते थे। वे कहाँ बने होते थे? वे गाँवों के पास वनों में बने होते थे। आरुणि कैसा विद्यार्थी था? आरुणि तेजस्वी और मनस्वी विद्यार्थी था। गुरु ने क्या आज्ञा दी? गुरु ने आरुणि को आज्ञा देते हुए कहा कि आरुणि धान के खेत की देखभाल करो, खेत में वर्षा से तरी आ जाए किंतु वह वर्षा में बह न जाए।
आरुणि ने खेत पर जाकर क्या किया? आरुणि ने खेत पर जाकर टूटी हुई मेड़ पर मिट्टी डाल दी, परंतु थोड़ी ही देर में वह मिट्टी बह गई। वह बार बार डालता रहा और मिट्टी बहती गई। अंत में वह स्वयं मिट्टी कीच में लेटकर पानी को रोक दिया। गुरुजी को क्यों चिंता हुई? संध्या तक जब आरुणि आश्रम लौटकर नहीं आया तो गुरुजी को चिंता हुई। खेत पर जाकर क्या देखा? गुरुजी ने खेत पर जाकर देखा कि आरुणि ने कीच में लेटकर खेत के पानी को रोक रखा है। उसे कैसी आशीष दी? गुरुजी ने उसे आशीष देते हुए कहा कि तुम अपने परिश्रम, सादा जीवन और उच्च विचार से महान बनोगे। और यहाँ पर यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे इस वीडियो से थोड़ा भी पढ़ाई में मदद मिलता है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। इसी तरह के चैप्टर बाय चैप्टर वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।